आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रदेश में एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत भोपाल में 12 लाख पौधे रोपे जाएँगे। 6 जुलाई से शुरू होगा अभियान। प्रदेश के तीन आवेदकों को नागरिक संशोधन कानून के तहत मिली भारतीय नागरिकता। भारत टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल में पहुँचा, दूसरे सेमीफाइनल में इंग्लैंड को दी अड़सठ रनों से मात। और प्रदेश के छह और जिलों में पहुँचा मानसून, अगले तीन दिन तक ग्वालियर, चंबल, मालवा, निमाड़ क्षेत्र में भारी बारिश। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा है कि प्रदेश में एक पेड़ मां के नाम अभियान जन सहयोग से सफल होगा। इंदौर जिले में जहाँ इक्यावन लाख पौधे लगाने का संकल्प लिया गया है, वहीं राजधानी भोपाल सहित जिले के विभिन्न स्थानों पर एक दिन में ही बारह लाख पौधे रोपे जाएँगे। भोपाल जिले में बारह हजार पौधे मां के सम्मान में लगाए जाएँगे। मुख्यमंत्री ने बताया कि भोपाल में राष्ट्रवादी विचारक, शिक्षाविद और भारतीय जनसंघ के संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की जयंती छह जुलाई को अभियान के अंतर्गत पौधे लगाने का कार्य शुरू किया जाएगा। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कल मंत्रालय में एक विशेष बैठक में जनप्रतिनिधियों और वरिष्ठ अधिकारियों से अभियान की तैयारियों की जानकारी प्राप्त की। भोपाल में करीब 350 स्थल पौधरोपण के लिए चयनित किए गए हैं। इनमें मुख्य रूप से कलियासोत डैम, आदमपुर खंती, कीरत नगर, केम्पा वृक्षारोपण मुगालिया कोट, समरधा जंगल रेंज और कलारा बैरसिया भी शामिल हैं। कुल 480 हेक्टेयर क्षेत्र में पौधे लगाने का लक्ष्य है। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने नागरिकता संशोधन कानून सीएए के अंतर्गत पहली बार मध्य प्रदेश में तीन आवेदकों को भारतीय नागरिकता प्रमाण पत्र प्रदान किए।
नागरिकता संशोधन कानून के अंतर्गत पहले आवेदक समीर सेलवानी और संजना सेलवानी के पिता पाकिस्तान में थे, जबकि ये दोनों 2012 से भारत में रह रहे हैं। वहीं तीसरी आवेदक राखी दास बांग्लादेश से हैं। सीएए के तहत अब तक इकसठ नागरिकों ने मध्य प्रदेश में नागरिकता के लिए आवेदन किया है। फिलहाल उनके आवेदन पत्रों की जाँच की जा रही है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने नागरिकता संबंधी कठिनाइयों का निराकरण कर एक ऐसा रिश्ता पुनर्स्थापित करने का प्रयास किया है जो अखंड भारत की याद दिलाता है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा ली गई कक्षा पांचवीं और आठवीं की बोर्ड पैटर्न पुनः परीक्षाओं का परिणाम आज घोषित किया जाएगा। राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा परीक्षा परिणाम अपराह्न चार बजे परीक्षा पोर्टल पर जारी किया जाएगा। इसे राज्य शिक्षा केंद्र के वेब पोर्टल पर देखा जा सकेगा। इसी पोर्टल पर शिक्षक, संस्था प्रमुख अपनी शाला का विद्यार्थीवार परिणाम भी देख सकेंगे। पांचवीं और आठवीं की बोर्ड परीक्षाओं का संचालन तीन से आठ जून के दौरान किया गया था। इनमें प्रदेश की शासकीय, अशासकीय शालाओं और पंजीकृत मदरसों के कक्षा पांचवीं के एक लाख इकतीस हजार से अधिक और कक्षा आठवीं के एक लाख तिरसठ हजार से अधिक विद्यार्थी सम्मिलित हुए थे। मुख्यमंत्री ने प्रदेश में गुजरात की तर्ज पर चेक पोस्ट व्यवस्था समय सीमा में लागू करने को कहा है। इस व्यवस्था में ट्रांसपोर्टर पूर्व में ही ई चेक पोस्ट वेबसाइट पर अपने वाहन के संबंध में आवश्यक स्वघोषणा कर निर्धारित फीस जमा कर सकता है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा है कि मध्यप्रदेश में नागरिकों को सस्ती और सुलभ परिवहन सेवाओं का लाभ दिया जाए। इसके लिए आवश्यक व्यवस्थाओं को शीघ्र पूर्ण किया जाए। भोपाल में कल परिवहन विभाग की बैठक में मुख्यमंत्री ने प्रदेश में ई व्हीकल व्यवस्था बढ़ाने, निर्धारित स्थान पर बस स्टैंड की व्यवस्था लागू करने, विद्यार्थियों के लिए महाविद्यालय में लर्निंग लाइसेंस बनाने की सुविधा प्रदान करने सहित कई अन्य निर्देश भी दिए।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, एक्स प्लेटफॉर्म और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot in पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इंदौर जिले में मध्य प्रदेश अनुसूचित जाति वित्त और विकास निगम द्वारा इस वर्ष जिले में अनुसूचित जाति के एक हजार युवाओं को स्वरोजगार के लिए दस हजार रुपए से लेकर पचास लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा। इसके लिए इच्छुक युवाओं से आवेदन मंगाए गए हैं। जिला अंत्यावसायी सहकार विकास समिति इंदौर के कार्यपालन अधिकारी ने बताया कि ऋण प्राप्त करने के लिए आवेदक की आयु 18 से 45 वर्ष होनी चाहिए। राज्य शासन ने भारतीय प्रशासनिक सेवा के चौदह अधिकारियों का कल तबादला करते हुए उनकी नवीन पदस्थापना की है। इस संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग ने कल देर रात आदेश जारी किया है। जारी आदेश के अनुसार प्रशासन अकादमी के महानिदेशक विनोद कुमार को आदिम जाति अनुसंधान और विकास संस्थान भोपाल में संचालक नियुक्त किया गया है, जबकि वन विभाग के अपर मुख्य सचिव जे एन कंसोटिया को प्रशासन अकादमी में महानिदेशक बनाया गया है। वहीं स्कूल शिक्षा विभाग की प्रमुख सचिव रश्मि अरुण शमी अब खाद्य नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता संरक्षण विभाग में प्रमुख सचिव बनाई गई हैं। ग्वालियर रीवा के संभागायुक्त के भी तबादले किए गए हैं।
मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की अध्यक्षता में कल नर्मदा घाटी विकास विभाग के अंतर्गत नर्मदा नियंत्रण मंडल की गतिविधियों की समीक्षा की गई। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि नर्मदा के प्रमुख घाटों पर जल प्रवाह सुनिश्चित किया जाए। प्रदेश में सिंचाई के साधनों के विस्तार का कार्य निरंतर हो। केंद्र सरकार से ऐसे कार्यों के लिए पर्याप्त धनराशि भी प्राप्त होगी। बैठक में बड़ादेव संयुक्त माइक्रो सिंचाई परियोजना, मां रेवा उद्वहन सिंचाई परियोजना, निवाली उद्वहन माइक्रो सिंचाई परियोजना, महेश्वर जानापाव उद्वहन माइक्रो सिंचाई परियोजना सहित अन्य परियोजनाओं के संबंध में चर्चा हुई। जल जीवन मिशन की एक बैठक में मुख्यमंत्री ने जल जीवन मिशन के अंतर्गत नल जल योजना के संचालन का कार्य महिला स्व सहायता समूहों को सौंपने को कहा। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में तिरसठ प्रतिशत से अधिक घरों को नल से जल उपलब्ध कराया जा रहा है। प्रदेश के समस्त ग्रामीण परिवारों को नल से जल उपलब्ध कराने की दिशा में कार्य तेजी से जारी है। बात खेल की। भारत ICC T twenty world cup के फाइनल में पहुँच गया है। कल देर रात गयाना के प्रोविडेंस स्टेडियम में खेले गए दूसरे सेमीफाइनल में भारत ने इंग्लैंड को अड़सठ रनों से हराया। पहले खेलते हुए भारत ने सात विकेट पर एक सौ इकहत्तर रन बनाए, जिसके जवाब में इंग्लैंड की टीम सत्रहवें ओवर में 103 पर आउट हो गई। भारत की ओर से रोहित शर्मा ने सत्तावन रनों की पारी खेली। साथ ही सूर्य कुमार यादव ने सैंतालीस और हार्दिक पांड्या ने तेईस रन बनाए। जवाब में इंग्लैंड की टीम ने पचास रनों के अंदर ही पाँच विकेट खो दिए और पूरी टीम एक सौ तीन ही बना सकी। हैरी ब्रूक ने सर्वाधिक 25 रन बनाए। भारत की ओर से अक्षर पटेल और कुलदीप यादव ने तीन तीन विकेट लिए। Axar Patel player of the match बने। भारत 10 साल बाद फाइनल में पहुँचा है, जहाँ कल 29 जून को उसका मुकाबला पहली बार फाइनल में पहुँचे दक्षिण अफ्रीका से होगा। भारत विश्व कप के पहले संस्करण 2007 में विजेता रहा था और 2014 में उपविजेता रहा। अब बात मौसम की। दक्षिण पश्चिम मानसून प्रदेश के ग्वालियर, श्योपुर, भिंड, मुरैना, निवाड़ी और दतिया जिलों में पहुँच गया है। इसके साथ ही सीधी और सिंगरौली को छोड़कर पूरे प्रदेश में मानसून सक्रिय हो गया है। कल भोपाल में करीब दो इंच बारिश हुई। वहीं ग्वालियर, विदिशा, जबलपुर में भी तेज बारिश हुई। मौसम विभाग ने आज से अगले तीन दिनों तक भोपाल सहित ग्वालियर, चंबल, मालवा, निवाड़ क्षेत्र में तेज बारिश के लिए अलर्ट जारी किया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। सागर जिले के देवरी में शराब के नशे में स्कूल पहुँचने और अभद्र व्यवहार करने पर प्राथमिक शिक्षक रामलाल अहिरवार को जिला शिक्षा अधिकारी ने तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। रायसेन के सांची मार्ग स्थित एक होटल में कल पत्र सूचना कार्यालय पीआईबी ने एक दिवसीय कार्यशाला और वार्तालाप का आयोजन किया। कार्यक्रम में केंद्र सरकार की कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी गई। जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट ने कल इंदौर के समीप रेवती रेंज में जल गंगा संवर्धन अभियान के तहत 11 लाख पौधे लगाने के स्थान का निरीक्षण किया और चल रहे कार्यों की समीक्षा की। और धार के ऐतिहासिक स्मारक भोजशाला का भारतीय पुरातत्व विभाग वैज्ञानिक सर्वे का कल कार्य अठानवे दिन में संपन्न हो गया। विभाग द्वारा दो जुलाई को अपनी रिपोर्ट न्यायालय में प्रस्तुत किया जाना है।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत भोपाल में 12 लाख पौधे रोपे जाएँगे। 6 जुलाई से शुरू होगा अभियान। प्रदेश के तीन आवेदकों को नागरिक संशोधन कानून के तहत मिली भारतीय नागरिकता। भारत टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल में पहुँचा, दूसरे सेमीफाइनल में इंग्लैंड को दी अड़सठ रनों से मात। और प्रदेश के छह और जिलों में पहुँचा मानसून। अगले तीन दिन तक ग्वालियर, चंबल, मालवा निमाड़ क्षेत्र में भारी बारिश। इस बुलेटिन में इतना ही। अनुमति दीजिए। नमस्कार।